अस्सलाम वालेकुम। आज हमने बनाई है रोटी और रोटी हमने जो बनाई है वो Bina Aata Gundhe बनाई है। बहुत ही सॉफ्ट रोटी हमारी बनी है और इसको बच्चे भी बड़ी आसानी के साथ बना सकते हैं। बहुत ही मुलायम हमारी रोटी बनी है। ये देखें कितनी मुलायम हमारी सॉफ्ट सॉफ्ट रोटी बनी है और मिनटों में हमने कितनी सारी रोटी बना ली है। अगर रेसिपी अच्छी लगे तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों और फैमिली के साथ शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैं लूँगी दो कप गेहूँ का आटा और हमने लिया है एक मिक्सी जार। इसमें हम दो कप आटे को डाल देंगे। आप चाहे तो एक कप आटा और एक कप मैदा भी ले सकते हैं। थोड़ा नमक भी डाल दिया है हमने। एक चम्मच हम डाल देंगे वेजिटेबल ऑयल। और सॉफ्ट रोटी बनाने के लिए हमने इसमें डाल दिया है एक कप दूध। नॉर्मल टेम्परेचर पे गर्म हुआ दूध है और एक कप हम डाल देंगे इसमें पानी। जितना हमने आटा लिया है उतना ही हम पानी लेंगे और इसको एक बार चला लेंगे। अगर आप इसको मिक्सी में नहीं करना चाहते तो आप इसको विस्कर की मदद से भी कर सकते हैं। ये देखिए मैंने आटा घोल लिया है, लेकिन थोड़ा थिक लग रहा है तो थोड़े पानी की और ज़रूरत है मुझको, तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी और डाल दूँगी और एक बार और चला लेंगे हम इसको। ये देखें बैटर बिल्कुल तैयार है। इसकी कंसिस्टेंसी देखिए बिल्कुल परफेक्ट है। रनिंग कंसिस्टेंसी चाहिए हमको, बिल्कुल स्मूथ चाहिए। और इसको निकाल लेंगे एक बाउल के अंदर। इस तरीके से भी इसकी मदद से भी आप आटे को फेंट सकते हैं, बिल्कुल लम्स नहीं रहने चाहिए। और ये देखिए नॉन स्टिक तवा भी हमने गरम कर लिया है। थोड़ा सा तेल अप्लाई कर देंगे इसके ऊपर और एक चम्मच लेके मैंने इस पर डाल दिया है और इस तरीके से मैं इसको फैला दूंगी। गैस की फ्लेम को मीडियम रखें और मीडियम फ्लेम पर हम इसको पकाएंगे। थोड़ा कलर चेंज होने लगेगा। देखें आप, देखो कलर चेंज होने लगा है एक साइड से, तो अब हम इसको पलट देंगे। बस इसी तरीके से हम दूसरी साइड से भी इसको सेक लेंगे। अब गैस की फ्लेम को लो कर दें और लो फ्लेम पर हम इसको इस तरीके से सेक लेंगे। बड़ी आसानी से देखें हम रोटी बना रहे हैं, बच्चे भी इसको बड़ी आसानी से बना सकते हैं। देखें कितना बढ़िया कलर आया है। रोटी को हमने पलट दिया है। बस इसी तरीके से लो फ्लेम पर हम इसको सेकते जाएंगे दोनों साइड से। बस इसी तरीके से हम सभी रोटी को तैयार करेंगे। पहले हम बना, बताएंगे आपको नॉन स्टिक तवे पर, फिर हम आपको बताएंगे लोहे के तवे पर भी किस तरीके से बनाई जाती है। बस ये देखें कितना बढ़िया कलर आया है। दोनों साइड से रोटी हमारी अच्छे से सिक चुकी है। ये देखिए थोड़ी थोड़ी फूल भी रही है हमारी रोटी।
बस इसी तरीके से इसको घुमा घुमा कर हम सेक लेंगे। अब इसको हम हटा देंगे। अब दूसरी रोटी भी हम तैयार करेंगे। थोड़ा ऑयल लगा दिया है। गैस की फ्लेम को लो कर दें और एक चम्मच हमने इसमें बैटर डाल दिया है गेहूँ का और इस तरीके से इसको फैला देंगे। जिस तरीके से डोसा बनाया जाता है बस उसी तरीके से हम गेहूँ की रोटी भी तैयार कर लेंगे। थोड़ा कलर चेंज होने के बाद में हम इसको पलट देंगे। देखें कलर चेंज होने लगा है। बस अब हम इसको पलट देंगे। दूसरी साइड से भी सिकने देंगे। देख रहे हैं आप कितनी बढ़िया हमारी रोटी पक रही है। बिना मेहनत के हमने कितनी जल्दी रोटी को बना लिया है। बस इसी तरीके से दोनों साइड से हम सेकते जाएंगे। इसको भी हटा देंगे। अब हम बताएंगे आपको लोहे के तवे पर किस तरीके से बनाएंगे। तो हमने लिया है लोहे का तवा। अच्छे से पहले लोहे के तवे को हम गरम करेंगे, फिर गैस की फ्लेम को हमने लो कर दिया है। थोड़ा ऑयल लगा देंगे और इसको नॉन स्टिक बनाने के लिए हमने लिया है एक प्याज और प्याज को इस तरीके से हम तवे के ऊपर लगा देंगे ताकि अच्छे से हमारा जो तवा है वो नॉन स्टिक बन जाए। अब एक चम्मच लेंगे और बैटर इसके ऊपर डाल देंगे और इस तरीके से फैलाएंगे। एक साइड से इसको सिकने देंगे। देखें कलर चेंज होने लगा है। बस अब हम इसको पलट देंगे। तो देखें अब दूसरी साइड से भी इसको सिकने देंगे। बस इसी तरीके से हम इसको सेकते जाएंगे। और लोहे के तवे पर भी आप आसानी से इसको बना सकते हैं। इसी तरीके से इसको ग्रीस करें, थोड़ा प्याज इसको ऊपर रब कर दें तो ये नॉन स्टिक लेयर बन जाएगी और हमारी रोटी बड़ी आसानी से बनेगी। ये देखें दूसरी साइड से भी हमने इसको सेक लिया है। कितनी बढ़िया देखें हमारी रोटी फूल रही है। बहुत ही सॉफ्ट हमारी रोटी बनके तैयार होगी। बस अच्छे से दोनों साइड से सीखने के बाद में हम इसको उठा लेंगे। इसी तरीके से दूसरी रोटी भी हम तैयार करेंगे। देखिए गैस की आंच को पहले फुल करें, फिर बिल्कुल लो कर दें। लो फ्लेम पर हमने तेल लगा दिया है। वापस से इसके ऊपर प्याज रब करेंगे ताकि एक नॉन स्टिक लेयर बन जाए। गैस की फ्लेम को लो रखें और लो फ्लेम पर अब हमने इसके ऊपर बैटर डाल दिया है। इस तरीके से इसको फैलाते जाएंगे।
बस साइड चेंज कर देंगे अब। देखिए, बहुत ही जल्दी हमने बहुत सारी रोटी तैयार कर ली है। बहुत ही बढ़िया और सॉफ्ट हमारी रोटी बन के तैयार होगी। तो जब भी बच्चे भी अगर इसको बनाना चाहें तो बड़ी आसानी से इस रोटी को बना सकते हैं। बिना मेहनत के, बिना आटा गूंदे मैंने रोटी को तैयार करा है। तो देखें, दोनों साइड से रोटी अच्छे से सिक चुकी है। बस इस तरीके से थोड़ा दबा दबा कर हम इसको सेक लेंगे। इसको भी हटा देंगे। तो बस हमारी रोटी बन के तैयार है। और देखिए, Bina Aata Gundhe हमने मिनटों में कितनी सारी रोटी बना ली है। बहुत ही मुलायम हमारी रोटी बन के तैयार हुई है। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगे तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों और फैमिली के साथ शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। अल्लाह।